Good morning student and once again welcome to this channel. आज के इस वीडियो में अगेन कुछ लेटेस्ट इन्फॉर्मेशन आप लोगों के साथ शेयर की जा रही है। जो कॉमनली स्टूडेंट्स के डाउट थे, उनके कमेंट आ रहे थे। स्टूडेंट, सबसे पहले मैं आपको बात करना चाहूँगी वैक्सीनेशन के बारे में। बहुत से स्टूडेंट्स ने अभी तक वैक्सीनेशन नहीं लगवाई और उनमें ये कॉमन डाउट है, कंफ्यूजन है कि IELTS Exam देना है तो क्या वैक्सीनेशन की ज़रूरत है कि नहीं है। स्टूडेंट, मैं आपको एक चीज़ कंफर्म कर दूं कि ब्रिटिश काउंसिल वाले वैक्सीनेशन की रिक्वायरमेंट नहीं करते। अगर आपने ब्रिटिश काउंसिल का एग्ज़ाम देना है तो आपको वैक्सीनेशन की ज़रूरत नहीं है। सिर्फ एक डिक्लेरेशन फॉर्म आपने फिल करना है जो आपको ब्रिटिश काउंसिल की साइट पे मिल जाएगा। That is very easy and simple process. बाकी अगर आप पंजाब से बिलोंग करते हो, पंजाब के किसी भी शहर से हो, तो वहाँ के सेंटर्स में अगर आपने पढ़ने जाना है तो उसके लिए वैक्सीनेशन की ज़रूरत है, ठीक है। सेकंड चीज़, जो कुछ टेम्परेरी चेंजेस आए थे पेंडेमिक की वजह से, कि टीआरएफ आपको ऑनलाइन प्रोवाइड किया जाता था, स्पीकिंग आपकी वीडियो कॉल से होती थी, लेकिन अब सिचुएशन बिल्कुल काफ़ी स्टूडेंट अब IELTS Exam बिल्कुल पहले की तरह होंगे और आपको टीआरएफ भी बाय कोरियर आपके एड्रेस पे, जो भी एड्रेस आपने फिल किया था वैसे ही आपको प्रोवाइड किए जाएंगे। सो आप रेगुलर वे में प्रैक्टिस करो, कोई मेजर चेंज IELTS के टेस्ट में नहीं है। सेकंड, वैक्सीनेशन का ही मेजर डाउट है, तो स्टूडेंट अगर आप आ, खुद कंफर्म करना चाहते हैं तो ब्रिटिश काउंसिल का नंबर मैंने वीडियो में शेयर किया हुआ है, तो आप डायरेक्ट उनसे बात कीजिए। वैक्सीनेशन की ज़रूरत बिल्कुल भी नहीं है। So be tension free regarding vaccination. This is the British Council number zero one two zero four five six nine triple zero. आप खुद कॉल करके पूछ सकते हैं कि वैक्सीनेशन रिक्वायर्ड नहीं है, ज़रूरी नहीं है। आप बिना वैक्सीनेशन के भी IELTS का टेस्ट दे सकते हो। और आपको कोई डाउट है तो आप प्लीज़ कमेंट करके पूछ सकते हो। नॉर्मल वे में टेस्ट अभी कंडक्ट होने जा रहे हैं।